Hello friends, welcome back to our channel. तो आज हमारा क्वेश्चन है achievement test के बारे में, जिसको हम उपलब्धि परीक्षण बोलते हैं। उपलब्धि परीक्षण निर्माण प्रक्रिया में शामिल चरणों का विस्तार पूर्वक उल्लेख करें। तो achievement test किस तरह से बनाया जाता है उसका आपको स्टेप बताना है इसमें। तो मैं आपको लास्ट में भी बताऊंगा कि एक एग्जाम्पल दिया हुआ उसमें achievement test का। तो चलिए सबसे पहले हम देख लेते हैं इसका परिभाषा क्या है। एक बालक जब विद्यालय जाकर जो कुछ भी सीखता है तो उपलब्धि कहते हैं, तथा इस उपलब्धि का पता लगाने के लिए बनाए जाने वाले परीक्षण को उपलब्धि परीक्षण कहते हैं। उपलब्धि परीक्षण को निष्पत्ति परीक्षण या ज्ञानार्जन परीक्षण के नाम से भी जाना जाता है। उपलब्धि परीक्षण विद्यार्थी के व्यवहार परिवर्तन के मापन का एक उत्तम साधन है। इस परीक्षण द्वारा विद्यार्थी के उस ज्ञान का मापन करते हैं जो वह अर्जित करता है विद्यालय में, अर्थात विद्यार्थी की किसी विशिष्ट क्षेत्र में प्राप्त सफलताओं या योग्यताओं या उपलब्धियों का मापन करने के लिए उपलब्धि परीक्षण का प्रयोग किया जाता है। उसके बाद यहाँ पे देखिए लिखा हुआ इसका अर्थ क्या होता है। उपलब्धि परीक्षण का तात्पर्य ऐसे परीक्षण से है जिसके माध्यम से यह पता लगाया जाता है कि विद्यार्थी ने शिक्षण अधिगम के पश्चात किस प्रकार की योग्यता या अनुभव को अर्जित कर लिया है, तथा साथ ही साथ शिक्षक तथा विद्यार्थी दोनों को ही अध्ययन अध्यापन में होने वाली कमियों और कठिनाइयों को भी जाना जा सकता है। उसके बाद यहाँ पे कई मनोवैज्ञानिक ने परिभाषाएं दी हैं। ईबेल के अनुसार उपलब्धि परीक्षण वह परीक्षण है जो विद्यार्थियों के द्वारा ग्रहण किए गए ज्ञान, कुशलता या क्षमता का मापन करता है। उसके बाद फ्रीमैन के अनुसार उपलब्धि परीक्षण बालक की वर्तमान योग्यता या किसी विशिष्ट क्षेत्र विशेष किसी विशिष्ट विषय के क्षेत्र में उसके ज्ञान की सीमा का मापन करता है। उपरोक्त परिभाषाओं के आधार पर हम कह सकते हैं कि उपलब्ध परीक्षण उपलब्धि परीक्षण में वे हैं जिनकी सहायता से school में पढ़ाए जाने वाले विषयों और सिखाए जाने वाले कौशलों में विद्यार्थी की सफलता अथवा उपलब्धि का ज्ञान प्राप्त किया जाता है। उसके बाद इसके उद्देश्य देखेंगे तो पहला है विद्यार्थियों की प्रोन्नति यानी कि प्रमोशन में सहायक होता है। दूसरा है विद्यार्थियों के वर्गीकरण में सहायक। तीसरा है विद्यार्थियों की अधिगम कठिनाइयों का पता लगाना, प्रचलित पाठ्यक्रम में आवश्यक परिवर्तन करना, विद्यार्थियों की विभिन्न विषयों और क्रियाओं में वास्तविक स्थिति का पता लगाना, यह पता लगाना कि किस छात्र ने कितना ज्ञान प्राप्त किया है।
शिक्षण कार्य में सुधार हेतु सहायक, प्रवेश हेतु विद्यार्थियों का चयन करने में सहायक, अध्यापक का मूल्यांकन करने में सहायक, छात्रों के शैक्षिक परामर्श एवं मार्गदर्शन में सहायक। उसके बाद इसके करेक्टरिस्टिक देखेंगे। एक अच्छा परीक्षण वही होता है जो छात्रों की समस्याओं का सही सही पता लगाए अतः उपलब्धि परीक्षण की निम्नलिखित विशेषता होनी चाहिए। तो पहला है वैध होना चाहिए। वैध का तात्पर्य है कि जिस उद्देश्य से वह परीक्षण किया जाना है वह उस उद्देश्य की प्राप्ति कर रहा है या नहीं, अर्थात छात्रों के स्तर के अनुरूप परीक्षण का निर्माण किया जाना चाहिए। जैसे सेवन्थ कक्षा के लिए किसी परीक्षण का निर्माण करना है तो इसमें सेवन्थ कक्षा के अनुरूप ही प्रश्न होने चाहिए। उसके बाद है विश्वसनीयता। उपलब्धि परीक्षण विश्वसनीय होनी चाहिए, अर्थात परीक्षण का रिजल्ट हर बार एक ही आना चाहिए, किसी भी परिस्थिति में ना बदले। जैसे दो प्लस तीन पाँच होता है तो हर बार दो प्लस तीन पाँच ही होगा। उसके बाद है वस्तुनिष्ठा, ऑब्जेक्टिविटी। एक अच्छा उपलब्धि परीक्षण वस्तुनिष्ठ होना चाहिए, अर्थात किसी प्राप्त प्रश्न का उत्तर हर क्षेत्र एवं परिस्थिति में एक समान ही आना चाहिए। अंक प्रदान करते समय अध्यापक में व्यक्तित्व का प्रभाव ना पड़े। इसको हम ऑब्जेक्टिव टाइप भी बोल सकते हैं, एमसीक्यू, ये अच्छा एग्जाम्पल हो जाएगा इसका। उसके बाद है विभेदीकरण। एक अच्छा परीक्षण वही होता है जो दो लोगों के मध्यम को जानने में सक्षम हो। उसके बाद है व्यापकता, समग्रता। प्रश्न संपूर्ण पाठ्यक्रम से संबंधित हो। उसके बाद है मानकीकृत, वैसा परीक्षण जिसमें वैज्ञानिकता का समावेश हो। उसके बाद है उपलब्धि परीक्षण निर्माण प्रक्रिया में शामिल चरण। तो ये स्टेप्स हैं। परीक्षण की योजना बनाना, तैयारी, परीक्षण का अंतिम प्रारूप, परीक्षण का मूल्यांकन। तो यहाँ पे है परीक्षण का योजना बनाना। किसी भी परीक्षण के लिए सर्वप्रथम उसके निर्माण की योजना बनाई जाती है। किसी बड़े अथवा जटिल कार्य को करने के लिए सबसे पहले उसकी योजना बनाई जाती है, तत्पश्चात उस योजना पर कार्य किया जाता है। इसी प्रकार परीक्षण की रचना के लिए भी परीक्षण निर्माण की योजना बनाई बनानी पड़ती है। उसके बाद इसके अंतर्गत सर्वप्रथम यह निर्धारित किया है कि परीक्षण के उद्देश्य क्या हैं, परीक्षण का स्वरूप क्या होगा, परीक्षण किस प्रकार बनाया जाएगा तथा परीक्षण किसके लिए बनाया जाएगा। परीक्षण की योजना के अंतर्गत निम्न बिंदु आते हैं। परीक्षण उद्देश्यों का निर्माण निर्धारण। परीक्षण रचना की योजना के निर्माण के समय ही परीक्षण के उद्देश्य निर्धारित किए जाते हैं। इसका निर्धारण परीक्षण निर्माणकर्ता द्वारा ही किया जाता है। उसके बाद है विषय वस्तु का निर्धारण। उद्देश्यों के अनुसार ही परीक्षण की विषय वस्तु का निर्धारण किया जाता है। यदि किसी परीक्षणकर्ता का उद्देश्य 18 वर्ष की आयु के बालकों की वृद्धि का मापन करना है, तब विषय वस्तु के निर्धारण में परीक्षण निर्माणकर्ता को यह निश्चित करना होता है कि बुद्धि में संबंधित किन किन पहलुओं का मापन करना है। उसके बाद है तैयारी। परीक्षण की निश्चित एवं व्यवस्थित योजना बनाने के पश्चात ही परीक्षणकर्ता परीक्षण के प्रारंभिक रूप की तैयारी करने लगते हैं। परीक्षण में जितने प्रकार के पदों की आवश्यकता होती है, उन्हें प्रारंभिक रूप में ही निर्मित कर लिया जाता है। परीक्षण के पदों को एकत्रित करने तथा उसके पद रूप को निश्चित करने पश्चात परीक्षण निर्माणकर्ता के लिए यह आवश्यक हो जाता है कि वह पदों को विषय वस्तु, उपयुक्तता तथा गुणों की दृष्टि से देखे, जिससे उसका एक, उसका यह प्रारंभिक रूप और अधिक सुधरे। उसके बाद परीक्षण की तैयारी में परीक्षणकर्ता को निम्न बातों को ध्यान में रखना चाहिए। विभिन्न स्रोतों से परीक्षण पदों को एकत्रित करना, पदों को विभिन्न रूपों से सम्मिलित करना, पदों को स्वयं तथा विशेषज्ञों की सहायता से अवलोकन एवं संपादन करना, परीक्षण के पदों के प्रकार। तो देख सकते हैं यहाँ पे पहला असत्य, सत्य असत्य यानी कि ट्रू फॉल्स, मिलान प्रकार के प्रश्न जो मैचिंग कॉलम होते हैं, बहुविकल्पीय मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, लघु उत्तरीय वन वर्ड आंसर और निबंध आता है जो पैसेज टाइप आंसर होता है सब्जेक्टिव में। उसके बाद है यहाँ पे परीक्षण का अंतिम प्रारूप। परीक्षण की योजना एवं उसके प्रारंभिक रूप की रचना के बाद यह जानने का प्रयास होता है कि परीक्षण कितना श्रेष्ठ, वैध एवं विश्वसनीय है। परीक्षण की वास्तविक रचना से पूर्व उसके प्रारंभिक रूप की जांच कर लेनी चाहिए। इसी प्रारंभिक जांच को पायलट स्टडी कहते हैं। इसके निम्न उद्देश्य हैं। इस जांच के द्वारा कमजोर एवं बेकार के पदों को परीक्षण से निकाल दिया जाता है। विभिन्न पदों के मध्य अंतर यह संबंध ज्ञात करना, समस्त पदों को उप भागों में व्यवस्थित करना, अंतिम रूप से वास्तविक समय सीमा ज्ञात करना, अंकन विधि का निश्चय करना। उसके बाद है प्रस्तुत सोपान के अंतर्गत परीक्षण की जांच दो भागों में की जाती है। प्रथम जांच प्री ट्राई आउट कहलाती है तथा दूसरी जांच एक्चुअल ट्राई आउट कहलाती है। तो प्रथम जांच हो गया आपका। प्रथम जांच का प्रयोग मुख्य उद्देश्य परीक्षण की मुख्य कमियों को पाकर दूर करने के लिए किया जाता है। उसके बाद है द्वितीय जांच। तो द्वितीय जांच में परीक्षा की वास्तविक जांच के अंतर्गत पद विश्लेषण की तकनीकी प्रक्रिया का प्रयोग किया जाता है। द्वितीय जांच का मुख्य उद्देश्य निम्न है। तो यहाँ पे जैसे तो लिखा हुआ to select good items to be included in the final test और उसके बाद है टू रिजेक्ट द इनवैलिड और लेस वैलिड आइटम्स। चूँकि परीक्षणकर्ता अपने परीक्षण में उन्हीं प्रश्नों को सम्मिलित करना चाहते हैं जो उसके उद्देश्य प्राप्ति में सहायक हो। इस प्रक्रिया में प्रश्नों की विभेदीकारकता तथा प्रश्नों की कठिनाई स्तर की गणना भी करनी होती है तथा केवल उन्हीं पदों का चयन किया जाता है जो इन दोनों कसौटियों पर सही उतरते हैं। उसके बाद है परीक्षण का मूल्यांकन। परीक्षण का मूल्यांकन निम्न बातों को ध्यान में रखकर किया जाता है। परीक्षण कितनी वैध, विश्वसनीय, विभेदीकारी एवं वस्तुनिष्ठ अर्थात परीक्षण में आदर्श मापन यंत्र की विशेषताएँ किस सीमा तक उपस्थित है। परीक्षण का मूल्यांकन उत्तम मापन की भावी कसौटियों को ध्यान में रखकर ही किया जाता है। उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ सारणी एक, तो एग्जाम्पल दे रखा है परीक्षण टेस्ट का। तो शिक्षण लक्ष्य और इधर हो गया प्रतिशत। तो यहाँ पे ज्ञानात्मक पक्ष इतना हो जाएगा, भावात्मक इतना हो जाएगा, क्रियात्मक पक्ष इतना हो जाएगा। और उसके बाद यहाँ पे दे रखा है सारणी टू में प्रश्नों के प्रकार, तो ये हमने आपको बताया था उसमें, और प्रश्नों की संख्या और परसेंटेज और अंक। तो आप देख सकते हैं इस तरह से योग हो गया टोटल पचास प्रश्न पूछे जाएँगे, सौ परसेंट हो गया और टोटल अंक यहाँ पे फिफ्टी हो गया। उसके बाद सारणी तीन है, यहाँ पे पूरा अच्छे से टेबल में बता रखा है, ज्ञानात्मक पक्ष हो गया। तो इसमें फर्दर इसके टू पार्ट्स हैं, भाषा ज्ञान, विषय सामग्री का ज्ञान। उसके बाद है भावात्मक पक्ष, और इस तरह से देख सकते हैं बहुवैकल्पिक प्रश्न बीस, उसके बाद सत्य सत्य चार, और चार में से आपका दो आएगा भाषा ज्ञान से और दो आएगा भविष्य विषय सामग्री का ज्ञान से। तो इस तरह से टोटल हो गया और टॉपिक के अंदर सब टॉपिक्स हो गया आपका। तो इस तरह से आप यहाँ पे बना सकते हैं। भावात्मक पक्ष हो गया, ये आपका क्रियात्मक पक्ष हो गया। उसके बाद यहाँ पे नीचे में योग हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आगे चलेंगे तो निष्कर्ष लिखा हुआ यहाँ पे। उपरोक्त विवरण से यह स्पष्ट होता है कि वर्तमान समय के शिक्षा प्रणाली में उपलब्धि परीक्षण का महत्वपूर्ण महत्व है। उपलब्धि परीक्षण के माध्यम से ही हमें पता चलता है कि कोई छात्र कोई चीज़ को कितना अर्जित किया। उपलब्धि परीक्षण के ही माध्यम से यह पता चलता है कि विद्यार्थी ने शिक्षण अधिगम के पश्चात किस प्रकार की योग्यता या अनुभव को अर्जित किया है। तो उम्मीद करता हूँ आप सभी को सही में आ गया होगा अच्छे से डिटेल में उपलब्धि परीक्षण के बारे में। आप वीडियो को पॉज करके अच्छे से डिटेल में समझिएगा इसको। बाकी नेक्स्ट वीडियो में हम दूसरा क्वेश्चन के साथ मिलेंगे। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना। Thanks for watching this video.